हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू मैं यूट्वीब चैनल 6th of June की NSE BSE bulk deal report देखने से पहले हम 5th of June की कुछ जो highlights उसका review कर लेते हैं और देखते हैं कि stock price पे उनका कैसा impact रहा तो हम कुछ important जो bulk deal थी उनके price थोड़ा आज review कर लेते हैं पहला जो डील थी NSE पे India Pulse Real Estate Housing उसमें एक buy की bulk deal थी कल तो आज उसका price भी अब था अल्मूस्ट पांचे रुपे और दूसरी जो important bulk deal हुई है आज इसमें भी एक अच्छी खासी moment देखी गई प्राइज में तो अगर इसमें भी अगर आपने buy का trade लिया था तो अच्छे पैसे बन दें दूसरा career point limited mix sell की bulk deal थी कल तो इसका price भी डाउन था तो ये short करने वाला आज stock था कल भी इसमें sell की bulk deal हुई हुई और चौथा जो important bulk deal हुई थी सिनर एनर्जी सिनर एनर्जी सिनर एनर्जी इसमें भी buy की bulk deal भी इसके भी price थोड़ी अपमेंट मुवमेंट तो चलिए आज की रिपोर्ट हम देखते हैं कि क्या important points है आज की रिपोर्ट में हम NSE की रिपोर्ट से start करते हैं NSE में जैसे कि आप देख रहे हैं बहुत सारे stocks म में काफी भारी भरकम ट्रेडिंग होई है बलगरांपुर्चीनी अटलांटा लिमिटेड जस्टाइल रिलाइंस कम्मुनिकेशन तो यह सब ट्रेडर्स की फेवरेट स्टॉक है तो हर रोज की तरह आज इन में भी अच्छी खासे ट्रेडिंग होई है जो important retail मुझे लेकी वह मैंने highlight करती है अगर आप बाकी भी stop करके review कर सकते हैं one by one अगर आपको कोई stock ठीक लगता है तो आप तल के लिए trade में आपकी help हो सकती है आज जो मुझे important लगा GSE Infotech इसमें एक buy की bulk deal थी अल्मूस्ट एक लाख shares purchase किये गए है इंडिया इंडियान एनर्जी एक्स्चेंज में एक sell की bulk deal थी पर इसका आज price reverse movement बुर्की आप था विजे संथी builders इसमें एक buy की bulk deal थी चलिए देखते हैं किस price पर ये deal lock हुई है GSE Infotech एक लाख shares 81 रुपीज 58 पैसे पर विजे संथी builders 2,89,000 shares 9 रुपे 16 पैसे पर BSE पर आज mostly SME sector की काफी deals थी तो उसको थोड़ा हम ignore करते हैं विकास वो उसमें बड़े orders लेने पड़ते हैं तो जो important मुझे इसमें लगा Indian Energy Exchange इसमें भी sell की deal हुई है and Sumit Industries आप बाकी भी stop review कर सकते हैं आपके कल के अगर आप trader है तो कल हो सकता है इससे आपको कोई help मिल सकें तो चलिए देखते हैं किस price पर ये deal lock हुई है Indian Energy Exchange में Morgan Stanley ने sale किया है almost 1,54,000 shares 1590 पर Sumit Industries में buy किये गया है 5,2,700 shares almost 17.30 price के उपर I hope friends ये information आपके लिए कल के trade के लिए useful रहे अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो like जरूर कीजिए चैनल को subscribe करना मत भूलें ऐसी daily updates लेने के लिए Thank you very much for watching this video